नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। महाराष्ट्र के सियासी संकट के बाद जो सत्ता परिवर्तन हुए उसके बाद कयास यही लगाए जा रहे हैं कि जो सरकार बनी है वो समर्थन की सरकार है, शिंदे और फडणवीस के समर्थन की सरकार है और निर्दलीय विधायकों के समर्थन की सरकार है। लेकिन शरद पवार, आदित्य ठाकरे, उद्धव ठाकरे का कहना यह है कि ये जो समर्थन की सरकार है ताश की पत्तों की तरह ढह जाएगी। क्यों? जब चुनाव आएगा और चुनाव में हमारा सामना करेगी ये शिंदे फडणवीस की सरकार, तो ना इनके 50 विधायकों में से 45 विधायकों को हराया तो हमारी सरकार एमवीए नहीं। ये बात शरद पवार का गुट साफ कह चुका है और शरद पवार भी कह चुके हैं कि अगर हिम्मत है तो अभी इस्तीफा दो और मध्यावधि चुनाव का सामना करो, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा कि महाराष्ट्र की जनता किसे पसंद करती है, एमवीए को पसंद करती है या शिंदे फडणवीस की जोड़ी को पसंद करती है, जिसे फडणवीस कहते हैं कि हम टी ट्वेंटी खेल रहे हैं। अमित शाह को खुला चैलेंज दे रखा उद्धव ठाकरे ने कि बीएमसी चुनाव में आप डेढ़ सौ सीट जीने की, जीतने की बात कर रहे हो, बीएमसी चुनाव में शिवसेना का दबदबा था, है और रहेगा, ये उद्धव ठाकरे ने बातें कही हैं। लेकिन 45 विधायकों को लेकर कुछ ही दिनों पहले एनसीपी की तरफ से कई नेता थे, जिसमें शरद पवार की बातें करें तो वो ये कहते नजर आए थे कि इन 45 विधायकों को हार का सामना करना पड़ेगा। उधर से eknath shinde ने कह रखा है कि अगर एक भी विधायक, जी हां एक भी, उनतालीस में से अगर एक भी विधायक हारा तो मैं इस्तीफा दे दूंगा, मैं राजनीति छोड़ दूंगा, ये बात कहते नजर आए थे। और इन्होंने अभी कुछ दिन पहले, दो तीन दिन पहले की बात करें तो उन्होंने कहा कि आने वाले समय में जो अब इस समय आंकड़ा फ्लोर टेस्ट में एक सौ चौंसठ का था वो ना दो सौ के पार पहुंचा तो रही बात शिंदे और फडणवीस की, इस आंकड़े को दो सौ के पार पहुंचा देंगे हम। अगर दो सौ के पार पहुं-, पार पहुंचाना है तो कांग्रेस और एनसीपी को भी तोड़ना पड़ेगा इन्हें। शिवसेना तो लगभग टूटी चुकी है, परिवार के ही कुछ खास सदस्य और कुछ करीबी लोग उद्धव ठाकरे के मौजूद यहाँ पर विधायक जो हैं, लेकिन इन सब के बीच जो पैंतालीस विधायकों पर आंच आई हुई है वो बहुत दिलचस्प है। कोर्ट का फैसला सोलह विधायकों की अयोग्यता पर है और यहां पर जो फैसला है वो पैंतालीस विधायकों की आंच पर है कि कैसे eknath shinde अपने विधायकों को बचा पाएंगे, क्योंकि शिंदे का कद बढ़ चुका है, उन्हें सीएम पद मिला था, लेकिन उद्धव ठाकरे ने बात कही थी कि अगर उनके पीछे बाला साहब ठाकरे की तस्वीर नहीं होती तो लोग उन्हें जूता मारेंगे, उनके समर्थकों को जूता मारेंगे, ये बात करते नजर आए थे। और यहां तक कि कह दिया कि अभी जो दिल्ली में दौरा करने गए, क्या वहां मुजरा करने गए, तो ऐसे ऐसे शब्दों का इस्तेमाल हो रहा है यहां पर विपक्ष की तरफ से eknath shinde और फडणवीस की सरकार के द्वारा। लेकिन देखना यही दिलचस्प है कि महाराष्ट्र में सत्ता परिवर्तन को लेकर जो अंदेशा जताया जा रहा है, क्या वो अंदेशा सच साबित होता है? अगर ऐसा होता है तो महाराष्ट्र की सियासी सत्ता किस ओर का रुख करेगी, एमवीए की तरफ या शिंदे फडणवीस की तरफ? लेकिन आपकी क्या राय है, क्या महाराष्ट्र में शिंदे फडणवीस की सरकार बीएमसी चुनाव में जीत हासिल कर पाएगी या नहीं? अपनी राय खुलकर कमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।